हेलो दोस्तो गुड मॉर्निंग टू आल अफ यू स्वागत है मेरे एक और नए ब्लोग में तो दोस्तो आज का ब्लोग है हम वैसे तो आज बाहर जाएंगे घुमने के लिए एक पार्क पार्क का तो नाम मुझे पता नहीं है पर हाँ एक पार्क जाएंगे आज हम घुमने और एक अपने दोस्त के साथ उससे पहले चलिए कुछ नास्तावास्ता कर लिया जाए उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ और अच के दिन कुछ खास तो सायद ना हो अभी तक क्योंकि ठंडे का मौसम जा चुका है और धीरे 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 घर्मी आ रहा है तो चलिए गर्म का मौसम कब वेट ना करते हुए हम देहा ध्वा के फिर खाने के बाद आपसे मिलते हैं डैरेक्ट कुछ चटपटी गुट गुटी खटी धेकार वाली बातों से आपका मनुरंजन करने सो चलिए भी चलता हूँ ये दोको दोस्तों ये बना है सबजी आलू माटर का सबजी ये रहा बासी रोटी कल का बचा हुआ बासी रोटी है इसी को नास्ते में खाएंगे तो चलिए खाना खाने के बाद आपसे मिलते हैं ये दोको दोस्तों गाय का दारा बन रहा है गोइठे के मतलब गोइठे डाल का दारा पकरा उसमें गाय का दारा है तो दोस्तों ये देखो बासी रोटी और आलू मटर के सबजी है इसे ही आज खाना है नास्ते में यही मिला है देखिए बगल वही बासी रोटी है और ये बगल में वही सबजी है आलू और मटर के सबजी देखिए यही वही सबजी है जिसे मैंने आपको दिखाया था और बगल में यह हमारा दही है गाय का दही है हमारा दही नहीं गाय का दही है चलिए आपसे खाना खाने के बाद फिर मिलते हैं तो दोस्तों खाना हमने खा लिया और अब चले हम चलते हैं एक नए जगा घुमने जिसका न लगता है दाम दाम दीजीए अंदर घूमिए और टाम पहले बाहर निकल देए वरना पार्क के अंदर आप से ही पूरा पार्क साफ करवाया जाएगा और साथ साथ वहीं पे रात बिताना होगा सो उससे अच्छा है आप पांच बज़े से पहले पार्क से निकल जाएए तो चलते हैं सिधा पार्क की तरब और मिलते हैं वहीं पे तो दोस्तों हम देखिये आ गए हैं पार्क घूमने के लिए और यह रहा देखे वह पार्क का गेट है यह पार्किंग है और अगल बगल का नजारा देखिये पब्लीकों का कितना भीड लगा हुआ है तो चलिए चलते हैं अंदर फिर आपसे मिलते हैं तो दोस्तो हम पार्क के अंदर आगा हैं वो देखे मेरा दोस्त आगे-ागे भागे जा रहा है पता नो उसे कौन सी हुस्ण की परी आगे मिल गई वो चला गिया हमें छोड़के और हम आपको ये नजारा दिखा रहे हैं ये देखिए दो पापा की परिया जा रही है घुमते घुमते पता तो दोस्तों ये देखिए जंगल पार्क के नाम पे ये जंगल बना दिया गिया है चारो तरफ सन्नाटा और ये देखिए चारो तरफ पहाड बड़े बड़े पेड़ के अलावा हमें तो कुछ नहीं दिख रहा है और देखिए स्वरिया राय कट्रिना जा रही है और यह देखिए मेरा दोस्त अपना वीडियो में लगा हुआ है देखिए पंकज उदास जैसा बैठा हुआ मेरा दोस्त है कोई लड़की सको यह भाव नहीं दे रही है इसलिए उदास बैठा हुआ ये देखिए हाथी महराचों किसी ने बैठा के दम कुर्सी बना दिया है चलिए कोई नहीं हाथी में बैठने का मज़ा दुसरा होता है ये भी आती ठीकी है चलिए चलते हैं आगे आगे कहां चला जाए वो देखिए एक सियार बैठा हुआ है सियार में बैठके उड़ से देखिए मोर मोर में उड़के जा सकते हैं पापा की परिसे मिलने के लिए वो देखिए ये देखिए चारों तरफ जंगल ही जंगल है जंगल में मंगल करने का मन करे तो आप यहां आ सकते हैं वरना वो धूपक नजरा देखके आपस घर जा सकते हैं, तो चलिए अब आगे चलते हैं, और इधर देखिए, मोर में बैठने के लिए लोग छट पटा रहे हैं, कि हम भी उड़ेंगे, हम भी उड़ेंगे, पर उन्हें कोन बता है, मोर नहीं उड़ सकता, वो पत्थर है, और इदाद आई, तो इंसानों के ज इधर सरक रहे हैं, सरक सरक के देखिए, बील से बाहर निकल रहे हैं, छेदा जिसे कहते हैं, हम अपनी भासे में छेदा, छेदा से देखिए, अभी कोई ना कोई जरूर आएगा बाहर, और देखिए, आने वाला है, कोई तो जरूर आएगा इस छेदे से, एकोई है रे, ए देखिए अभी जरूर कोई न कोई छेदा से निकल गिया छेदा से ये देखिए बचों को जूलने के लिए गोल-गोल जूला ये जूला सबसे अच्छा क्यूंकि आप जब बड़े होंगे ना तो आपको बस या गारी नहीं लगेगा इसलिए आप इस जूले में जूल सकते ह पर उड़ नहीं पा रहे हैं पर कोशिस में लगे हुए हैं चलिए इनका थोड़ा नजारा देखते हैं गानली जी के तीन बंदर अंगर बंग डंगर जूलो जूलो आर जूलो जूलो जोर से जूलो जेतना उपर जा सको यह देखे मेरा दोस्त जिसका नाम लंगूर है यह अंगूर खाने की कोशिस कर रहा जूले में जूलने की कोशिस कर रहा डर भी रहा तो पैर भारी हो सकता इसे यह यह गुम नहीं रहा चलिए इसे मैं जुला के फिर आपसे बात करता हूं यह देखिए गांदे जी के तीन बनर अभी तक जूल ही रहें मैं भी देखो दोस्तों जूले में जूलने के कोशिश कर रहा हूं जूलने के बाद फिर आपसे बात करता हूं और दोस्तों आगे चलते हैं ये देखिए जंगल में मंगल करने का सबसे अच्छा तरीका देखिए ये कैमरा मैं अपने दोस्तों की फोटो निकाल रहा है वो देखिए सारुक असलमान खड़े हैं फोटो लेने घीचवाने के लिए ये देखिए करण जोहर निकला बगल से चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और आगे के नजारा देखते हैं ये मेरा दोस्त देखो बार बार आगे चला रहा है इसे मैं कह रहा हूँ कि पीछे जाओ तो समझ में नहीं आता है इसे छोड़ो इसे मारो गोली वो देखिए आगे से एक परिवार आ रहा है बागवान प तो दोस्तो अब हम आ गए हैं डायासौर के नाद में हाँ इसी में डायासौर आके पानी पीता जिसे डायासौर का नाद कहा जाता वो देखिए पापा के तीन पर्या इधर भी घूम रही है और पापा का पारा भी अब दोस्तो हम आ गए हैं पार्क के सबसे बेस्ट जगा जिसका नाम है इलू-इलू-प्लेस हाँ दोस्तो इस जगह का नाम है इलू-इलू-प्लेस क्योंकि आप यहां किसी के भी साथ आ सकते हैं और छूपके दुसरे दुनिया के मजा ले सकते हैं इसलिए इस जगह कहा जा इलू इलू प्लेस और दोस्तों यह जगा सांती के लिए बैस्ट है जिसके घर में सांती नहीं है वो सांती के साथ आके यहां सांती ले सकते हैं क्यूंकि इस जगे का नाम है इलू इलू प्लेस यह देखिए कच्छवा बैठा हुआ है इधर कच्छवा उधर भी कच्छवा क अच्छा यह प्लास्टिक के कच्छवे देखें पगल में कुर्सी रखा हुआ रोमैंटिक कुर्सी है वह रोमैंटिक सो चलिए आगे चलते हैं और कुछ और नजारे देखते हैं यह देखें लड़का भाग रहा उसकी गलफ्रेंट साथ भाग रही है या चाहिए दवडार की पता नहीं मुझे सो चलिए आगे चलते हैं कुछ और नजारों के लिए कुछ मिल जाए क्योंकि अभी हाल फिलाल में वैलेंटाइन डे पार हुआ है सायद हमें किसी की छोड़ी हुई चाहे चुटी हुए चाहे भुलाई हुई गलफ्रेंड ही मिल जाए यहां पे तो औ और उससे बड़ी बात क्या हो सकता सुने में सुहागा लड़की मिल जाए लेके भागा तो चलिए आगे देखिए बागवान फैमली बैटी हुई है बागवान हाँ यह देखिए और यह बगल में भी बागवान कही पाठ हैं जो कुछ अपने बच्चे से काम करवा रहे है इसी रास्ते में हम भी चलते तो दोस्तों में अपने आपको भी दिखा देता हो आप लोगों के सारा वीडियो में ही बना रहा हूं वर्ना आप लोग पताने क्या-क्या सोचूँ को कि जिसके तिसकी वीडियो उठाके हमें दिखा रहा नहीं दोस्टों ये सारा वीडियो मेरा खुद का है सो चलिए मैं आप लोग कुछ और दिखाने की कोशिझ करता हूं पर कुछ दिख नहीं रहा है बस एक तरफ टप चल रहा है और एक तरफ इलू-इलू चल रहा है यह मेरा दोस्त अपने दोस्तिनिया के साथ लगा ले वह देखिए एक देखिए छोटा सा मंड़ा पर जहां पर यहां पर रहाने कोशिस मत करिएगा वरना रात में सेर उठा के आपकी दोस्त को ले जा सकता है इससे अच्छा आप निकल ले यहां से साधी करने के बाद यह द देखिए दोस्तों सौर के दर वाजा सकते हैं कुछ लोग तक जा रहे हैं सायद कुछ लोग सोर्ट भी जा रहे हैं देखिए यह देखिये आगी के मतलब औरनWow पॲब स्जेएं vont भू değer नोग्होंैं है यह करें सबस्क्राइब बोलड़ा हुं कि इसना नाम लंगुर और मैं बन्दर कैसा लग रहा हूं दोस्तों जरूर कमेंट बताना सो 17 कर dependent से जाएंगे पता नहीं कहां जाएंगे पर जाना एक जगा जरूर है जहां पर छोड़ो मुने बोलना है कूले कुछे कहां परों अगया है कुछे में कुछे मेंगे जरों त olduğ जाएंगे तो दोस्तों अब हम वापस जा रहे हैं क्योंकि टाइम हो गया है निकलने का सो पांच बज गया है सो अब हम घर के लिए प्रस्थान करें वह देखिए पापा के तिन परिया आगे भी जा रही है चो चलिए चलते हैं घर प्रस्थान के लिगह चलते हैं पुकलने कन वह हम थोल कि लिए ले पांचा के टिन तोस्ति हो भीज अवज़ rather तो दोस्तों अभे भी कुछ लोग पार्क में घूम ही रहे हैं साथ उन्हें लग रहा है कि पार्क में सापसफाई काम करने का मन हैं देखिए छेदा सेक और निकली बबी अधे कि दोस्तों मैं जूल रहा हूं कोशिस कर रहा हूं जूलना का और बच्चा बनने का अड़ी दादा मैं बच्चा बन गया अड़ी दादा और देखिए यह बहुबली के सिट यहां पर लगा रखा लोगों ने उसमें बच्चे जूल रहे हैं जूलते जूलते साथ बहुबली बन जाए कोई पता नहीं और आगे चलते हैं देखिए कुछ आंटिया जा रही हैं पार्क से निकलने के बाद और पीछे-पीछे अंकल भी चल रहे हैं तरूर कोई छोड़ों ने बोलना और तीन आंटियां जा रही हैं सो चलिए हम भी चलते हैं और दोस्तों यह देखिए पार्क अब खाली हो गया है सूरस चचा उपर लटक रहे हैं और हम भी अब घर की ओर तरफ चलते हैं चलते चलते आपसे बात करते हैं बोलना है हलो गाइज हलो गाइज हम लोग भूम के निकल रहे हैं काफी इंजयमेंट हुआ बट जो देखने आए तो वो मिला नहीं क्योंकि आप पाइजा काता हो गया कुर्कूरे का पाइजा जो साथ से चाउदा था उत्यवार के बाद आ रहे हैं दोस्तों देखो साथ चाउदा के बीच में जो प्रेम का तैवार खतम हो गया उसके बाद हम लोग आएं बस समान बटर ने जो मिल जाए दोस्तों देखो हमारी गल्फिंट को हमने देखा अभी एक लॉंडे के साट और दोस्तों देखे एक मेरा दोस्त यहां पर फोटो देखे बागवान फैमिली फिर जा रही है और यह देखे सुनसान जंगल जंगल में यह देखे गाड़ी हाथी घोड़ा और वह देखे अंकल घूम रहें इधर से उधर हमने काफी घूम लिया है बट वह नजारा देखने को नहीं मिला जो आप लोग समझ रहें गाइस तेकि जो साथ से बीच की 14 के बीच भी तो हम लोग आ नहीं पाएं आप लोग को भी अब नजारा दिखाते हैं रुकिए बैक केमरा होगा जी हाँ हो जाए जहां से होगा बायो डेविसिटी पार्ग का क्लोजिंग का टाइम आ गी है देखिए आप लग भी रहना इलु इलु चल रहा देखिए देख लेज़े देख लेज़े तक फुरा क्लोज कर देता है देखिए भी राष्टा एक मतलब यह कि मौर नहीं नहीं आओगे ना तब जागा पुरा का भरोगा तो ब्लोक समा अप्त बाइब बाइब दोस्तो झाल हो तो